फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ डॉक्टर Uma Shree और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। मित्रों, उम्मीद करती हूँ आप प्रसन्न और स्वस्थ होंगे और परमात्मा से हमेशा यही कामना करती हूँ कि आपके जीवन में सभी खुशियाँ बराबर बनी रहे मित्रों। और आज मैं आपको जो जानकारी देने जा रही हूँ वो दिवाली के दिन आपको क्या चीज़ लोगों को गिफ्ट करनी चाहिए और क्या चीज़ आपको लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, आज इसी पर अपन विचार करेंगे। इसके अलावा कुछ और भी जानकारी आपको दूँगी, तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसे सब्सक्राइब भी करें, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो बनाऊँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप उसका लाभ उठा सकेंगे। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दिवाली के दिन हर कोई अपने इष्ट मित्र मित्र होते हैं, जो भी अपने शुभ चिंतक होते हैं, उन सबको कुछ ना कुछ गिफ्ट देकर अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करते हैं। लोग अपने बॉसेस को देते हैं, लोग अपने कलीग्स को देते हैं कुछ ना कुछ मिठाई, ड्राई फ्रूट, लाइट्स, पटाखे, कोई ना कोई गिफ्ट देते ही रहते हैं और उसको स्वीकार भी करना चाहिए, उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन हम जानते हैं कि हमारे समाज में बहरूपियों की भी कमी नहीं है, जो मित्र की आड़ में हमें छलते हैं और बेसिकली वो हमारे बहुत बड़े शत्रु होते हैं। तो ऐसे में क्या करें? और देखिए, ये डिसीजन आपको खुद लेना पड़ेगा कि कौन आपका शत्रु है और आपके साथ खेल खेल रहा है। तो ऐसे लोगों से आप क्या लेवें क्या ना लेवें, आज यही बता रही हूँ। विशेष रूप से ये आपकी राशि से प्रेरित है, तो आप अपनी राशि के हिसाब से इसका विचार करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अगर मेष राशि है आपकी, तो किसी भी रूप में कोई काले रंग की चीज या कोई लोहे की चीज किसी से भी गिफ्ट में ना लेवें। अगर आपकी वृषभ राशि है तो कोई पटाखे, कैंडल, डेकोरेटिव दिया आपको गिफ्ट में देता है तो नहीं लेना है। अब ये प्रॉब्लम है, एक चीज और हो सकती है कि लोग ये पूछेंगे कि हमें हमने ले लिया है, हम मना भी नहीं कर सकते, तो क्या करें? आप उसको लेके मंदिर में रखकर आ जाइए या किसी निर्धन व्यक्ति को दे दीजिए, मतलब आपके पास मत रखिए। आप लोग कहेंगे निर्धन व्यक्ति का बुरा, देखो निर्धन व्यक्ति जो जिंदगी जी रहा है वो उससे बुरा क्या होगा उसके साथ में। और समाज का एक वर्ग ऐसा है जो दूसरों पर आश्रित है और तीज त्योहारों पर हम लोग उनको देते हैं। तो हालाँकि ये मैं इसमें बिल्कुल बिलीव नहीं करती हूँ, लेकिन यहाँ मैं जो भेद की बात कर रही हूँ वो गरीबी और अमीरी की बात कर रही हूँ। तो गरीबों गरीब लोग जो होते हैं, जो संपन्न नहीं है और जो अपनी ज़रूरतों को पूरा नहीं कर सकते हैं, वो दूसरों पर ही आश्रित रहते हैं कि उनको दान मिले या चीज़ें मिलें जिससे कि वे भी अपने जीवन में कुछ खुशियों को भोग सकें। तो उसी संदर्भ में मैं आपको कह रही हूँ कि किसी भी ज़रूरतमंद को जो खुशी खुशी ले ले आप उसको दे सकते हैं। मिथुन राशि वाले, मिथुन राशि वाले भूल कर भी कोई लैंप वगैरह किसी से गिफ्ट में ना लेवें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले कोई भी लोहे की चीज, कोई सर्पाकार आकृति वाली चीज किसी से ना लेवें। सिंह राशि वाले भी यही करें जो मैंने कर्क राशि के लिए बताया है। कन्या राशि, कन्या राशि वाले कोई भी लाल रंग की चीज़ किसी से गिफ्ट ना, गिफ्ट में ना लेवें, फ्लावर, कपड़े कुछ भी हो सकता है। गुलाब जामुन भी कोई गिफ्ट में देके जाता है या कोई ऐसी मिठाई, फ्रूट जो लाल रंग के हैं ना लेवें किसी से भी। तुला राशि वालों को भी वही अपनाना है बात को जो मैंने कन्या के लिए बताई है। वृश्चिक वृश्चिक राशि वाले कोई भी हरी वस्तु किसी से कभी भी गिफ्ट में ना लेवें। दिवाली की बात कर रहे हैं अभी अपन तो दिवाली पे ना लेवें। वैसे कभी ये बात हमेशा भी लागू होती है, पर दिवाली का विशेष प्रयोजन है अभी, इसलिए दिवाली पर यह बात लागू होती है। आगे भी आप इस रूल को फॉलो कर सकते हैं। अब मैं बात करती हूँ धनु राशि। धनु राशि वाले कोई भी फाउंटेन किसी से गिफ्ट में ना लेवें, जो जल संबंधी चीज़ है या मोती से बनी हुई पर्ल का कोई सेट है, इयररिंग्स हैं, वो या बैंगल है, नहीं लेवें किसी से भी, मृत्यु तुल्य कष्ट हो सकता है। मकर राशि। मकर राशि वाले कभी भी कोई गेहूँ से बनी हुई मिठाई, कोई लाल रंग की चीज़ कभी किसी से गिफ्ट में ना लेवें। अब मैं बात करती हूँ कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों का सेम वही है जो मैंने मकर के लिए बताया। मीन राशि। मीन राशि वाले कभी भी श्रृंगार का सामान किसी भी रूप में गिफ्ट में ना लेवें, कोई वस्त्र इत्यादि भी कभी भी किसी से गिफ्ट में ना लेवें, बहुत ही उनके जीवन में संकट उत्पन्न हो सकते हैं। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि दिवाली के दिन इस तरह की कोई गिफ्ट आपको देवे तो आपको नहीं लेना है। अब जो चीज़ आपको नहीं लेनी है वही चीज़ आप किसी को गिफ्ट कर सकते हैं दिवाली पर, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। अब किसको किससे क्या लेना है नहीं लेना है अपनी राशि के हिसाब से, यहाँ मैंने एक मार्गदर्शन की तरह आपको बताई है बात, बाकी आपको कितना इसको फॉलो करना है कितना नहीं, ये इसका निर्णय तो आपको स्वयं ही लेना पड़ेगा। मैं एक ज्योतिषी हूँ और ज्योतिषी।